A very good morning to all of you. I am Dr Ranjeeta and you all are welcome to StudyIQ. आज के इस लेक्चर में हम लोग mcqs डिस्कस करेंगे और रिवाइज करेंगे science को through mcqs। So let's start. अगर आपका कोई स्पेसिफिक सवाल है तो आप मुझे इसी ईमेल एड्रेस पर मेल कर सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम लिंक है और ये मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है। इस टेलीग्राम चैनल पर आपको मेरे सभी लेक्चर्स की पीडीएफ मिल जाएंगी जिनको आप रिविजन पर्पज के लिए डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व science NCERT के लेक्चर्स को इलेबोरेटली देखना तो उनको उन सब के लिंक भी आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। मैंने काफ़ी इलेबोरेटली यहाँ पे डिस्कशन किया है। तो इस सेट का पहला सवाल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, जो कि ये जो सवाल है ये UPSC ने पूछा था दो हज़ार दस में। इस सवाल में आपसे पूछा गया है the complete conversion of glucose in the presence of oxygen into carbon dioxide and water is with release of energy is called. पूछा गया कि कन्वर्जन हो जाता है ग्लूकोज का, कंप्लीट कन्वर्जन की बात कर रहा है, पार्शियल कन्वर्जन की बात नहीं कर रहा, कंप्लीट कन्वर्जन की बात कर रहा है ग्लूकोज का। किसकी प्रेजेंस में हो रहा है? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में हो रहा है। क्या बन रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज हो रहा है और एनर्जी रिलीज हो रही है। उस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? तो सीधा सीधा NCERT का सवाल, हमने बार बार NCERT में इसको डिस्कस किया है जब हम science NCERT को पढ़ रहे थे, तो सीधा NCERT से ये सवाल पूछा गया है। तो आपसे पूछा जा रहा है कि इस वाली तरीके की रेस्पिरेशन को आप क्या कहते हैं। तो इस तरीके की रेस्पिरेशन को अब आप पहले आपको समझना पड़ेगा एरोबिक रेस्पिरेशन किसको कहते हैं, एनारोबिक किसको कहते हैं, ग्लाइकोलिसिस किसको कहते हैं और हाइड्रोलिसिस किसको कहते हैं। क्योंकि हम रिवाइज कर रहे हैं तो हम सारी बातों को जानने की कोशिश जरूर करेंगे। तो सबसे पहले आप इसका आंसर दीजिए, ये किस तरीके की रेस्पिरेशन की बात हो रही है? ऑक्सीजन की प्रेजेंस में है तो ये एरोबिक ऑक्सीजन है, एरोबिक रेस्पिरेशन है, नॉर्मल तरीके का रेस्पिरेशन है। जब हम सांस लेते हैं तो क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज होता है और हमें एनर्जी मिलती है, यही होता है। ये हम बार बार पढ़ते आ रहे हैं। रेस्पिरेशन वही प्रोसेस का नाम है जिसमें कि हम बाहर की एयर को इनसाइड ले रहे हैं और हमारी बॉडी के अंदर ऑक्सीजन की वजह से जो ग्लूकोज है उसका मेटाबॉलिज्म हो रहा है और हमको एनर्जी मिल रही है और बाय प्रोडक्ट के रूप में क्या निकल रहा है? कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर निकल रहा है। So this we know very well through NCERT. तो इसका जवाब है एरोबिक रेस्पिरेशन। अब आपको देखना है कि एनारोबिक रेस्पिरेशन एरोबिक रेस्पिरेशन से कैसे डिफरेंट होता है, ग्लाइकोलिसिस क्या होता है, हम ये सारी बातों को भी देखेंगे। तो जो एरोबिक रेस्पिरेशन है ये तो आप समझ गए, जिसके अंदर ऑक्सीजन यूज होगा और फ्यूल की तरह ऑक्सीजन का यूज होगा और हमारी बॉडी का ग्लूकोज जो है वो मेटाबोलाइज हो के हमको क्या दे देगा, एनर्जी दे देगा हमको। अब बात आती है एनएरोबिक रेस्पिरेशन। एनएरोबिक रेस्पिरेशन वो रेस्पिरेशन है जो कि कहाँ पे हो रही है, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में हो रही है, ऑक्सीजन हमको नहीं मिल रहा तब हो रही है।
तो anaerobic respiration is the process of cellular respiration in which excessive energy and electrons acceptor is neither oxygen nor pyruvate derivative. तो मतलब कहाँ पे हो रहा है ये? उन ऑर्गेनिजम्स में हो रहा है जिनको ऑक्सीजन में नहीं रहते। वो बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो ऑक्सीजन में नहीं रहते हैं, बिना ऑक्सीजन की कंडीशन में रहते हैं, तो वहाँ पे एनारोबिक रेस्पिरेशन होती है। उससे पहले आप ये समझ लीजिए, ओके, पहले ये देख लीजिए कि ग्लूकोज का जब ब्रेकडाउन होता है तो क्या होता है। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में CO2, water and energy निकल जाती है। सारे के सारे, मोस्टली सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर ये वाली तरीके का रेस्पिरेशन हो रहा है। प्लांट जो होते हैं carry out aerobic respiration by using oxygen of air, ये भी प्लांट भी ऑक्सीजन कर रहे हैं। अब आप देख लीजिए ग्लाइकोलिसिस क्या होता है। तो ग्लाइकोलिसिस जो होता है, ग्लाइकोलिसिस है एक साइटोप्लाज्मिक पाथवे, मतलब हमारी सेल के जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर हो रहा है कुछ, तो उसके ग्लाइकोलिसिस उसको कहते हैं। तो वो क्या होता है, उसके अंदर हमारा ग्लाइकोलिसिस, मतलब ग्लाइको मीन्स ग्लूकोज से लिया गया है, लिसिस मीन्स ब्रेकडाउन, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो रहा है हमारी सेल के अंदर, उसको हम कह रहे हैं ग्लाइकोलिसिस। तो ग्लाइकोलिसिस में दो चीजें हो सकती हैं, एक तो हो सकता है ग्लूकोज को एक थ्री कार्बन कंपाउंड में बना दे और वो जनरेट कर देगा एनर्जी, ये हो जाएगा। ग्लाइकोलिसिस दो तरीके के हो सकता है, एक तो सेल के अंदर हो रहा है एनर्जी जनरेशन के लिए, जिसका फाइनल बाय प्रोडक्ट होगा पायरुवेट, अगर उसको प्रॉपर ऑक्सीजन मिल रही है। अगर एनारोबिक कंडीशन हो गई, मतलब हमारे केस में भी होता है, अगर हमें एनारोबिक कंडीशन मिल गई तो क्या होगा, लैक्टिक एसिड कन्वर्जन हो जाएगा, लैक्टिक एसिड बन जाएगा अगर एनारोबिक कंडीशन दी है। देखो सबसे पहली बात है, जो बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म हो रहा है, जो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हो रहा है, उसे हम कहते हैं ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस हो रहा है साइटोप्लाज्म में। अगर तो प्रॉपर ऑक्सीजन मिल रही है तब तो क्या होगा, एनारोबिक एरोबिक रेस्पिरेशन वाला प्रोसेस हो जाएगा, पायरुवेट बन जाएगा, पायरुवेट से उसका फर्दर डिवीजन होता जाएगा। अगर हमें ऑक्सीजन नहीं मिला, जैसा कि कब होता है हमारे साथ, हम बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज कर रहे हैं, जिम में स्पेशली होता है आप लोग के साथ, आपने एकदम से गए और आपने बहुत ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज शुरू कर दी, कभी ज़िंदगी में की नहीं है, तो क्या होगा, अगले दिन दो दिन बाद आपकी मसल्स में बहुत ज़्यादा पेन होगा। वो पेन किस वजह से हो रहा है, क्योंकि प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिली, जितना काम कर रही थी मसल्स, जितना वेट उठा रही थी, उतनी ऑक्सीजन नहीं मिली, जिसकी वजह से क्या हुआ, पायरुवेट के बजाय वो क्या कन्वर्जन हो गया, लैक्टेट बन गया। तो वो कन्वर्जन हो जाता है एनारोबिक कंडीशन में, जिसमें से लैक्टिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है, जो कि पेनफुल हो जाता है, राइट। तो ये जो सारा था डिटेल, इससे भी ज़्यादा डिटेल हमने NCERT सीरीज में डिस्कस किया था, ये कैसे हो रहा है रेस्पिरेशन वाले चैप्टर में। तो you can go back and you can see that, जितना आपको जानना जरूरी था इस वक्त वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अगला सवाल जो है आपकी स्क्रीन पर है, सवाल नंबर दो, जो UPSC ने 2009 में पूछा था ये सवाल। उसमें पूछा गया है कि कंजम्पशन ऑफ फिश, फिश जो हम खाते हैं उसको हम बहुत हेल्दी मानते हैं, ऐसा बोलते हैं कि भाई फिश खाना बहुत ज़्यादा हेल्दी है। तो ऐसा क्या होता है फिश के अंदर, जो कि हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी है, ये पूछा जा रहा है। Consumption of fish, fish is considered to be healthy when compare to flesh of other animals because fish क्या है, फिश के अंदर ऐसा क्या है जिसकी वजह से हम उसको इतना हेल्दी मान रहे हैं, ये पूछ रहा है। वो बोल रहा है फिर कि उसके अंदर है पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं, सैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं, एसेंशियल विटामिन्स है फिश के अंदर, या मोर कार्बोहाइड्रेट एंड प्रोटीन्स। इस सब में से क्या है, क्या ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स है फिश में, क्या उसके अंदर पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं, या उसके अंदर सैचुरेटेड फैटी एसिड्स हैं, या एसेंशियल विटामिन्स हैं। तो इस सवाल का जवाब वैसे तो कॉमन सेंस से आप बता देंगे, ज़्यादा मुश्किल सवाल नहीं है, बहुत ईजी सवाल है। आपको पता रहना चाहिए पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड और सैचुरेटेड फैटी एसिड में डिफरेंस क्या है। अभी इसका जवाब जो है ये मोस्टली लोगों को आता होगा। इसका जवाब है पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड। अब पॉली अनसेचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं उनको हम शॉर्ट टर्म में पूफा कहते हैं। तो जो पूफा होते हैं वो हमारी हेल्थ के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। अनसेचुरेटेड फैटी एसिड है, जमे हुए नहीं मिलेंगे जनरली। तो fatty acid that contains more than one double bond in their backbone, मतलब जो उनका स्ट्रक्चर होगा उसके अंदर एक से ज्यादा डबल बॉन्ड होगा। Saturated on the other hand क्या होगा, सैचुरेटेड के अंदर जो है वो जमे हुए आपको दिखाई देते हैं। तो जो नॉन सैचुरेटेड, जो अन पॉली अनसेचुरेटेड जो फैटी एसिड होते हैं वो हमारे लिए गुड फैट का काम करते हैं, वो अच्छी तरीके की हमारे लिए वसा का काम करते हैं, हमारी बॉडी के लिए, हमारी नर्व्स के लिए, हमारी स्किन के लिए, हमारे ब्रेन के लिए बहुत अच्छा काम करते हैं। तो टू टाइप के पॉली, पॉली पूफाज होते हैं, एक ओमेगा थ्री होते हैं और एक ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होते हैं। जो ओमेगा थ्री होते हैं वो हमें मिलते हैं soybean, canola oil, walnut, flax seed में, और हमें साथ में मिलते हैं फिश में। तो पॉली अनसेचुरेटेड फैट्स जो होते हैं with along with mono unsaturated fat considered healthy fats. जो अनसेचुरेटेड, आप एक फंडा बना लो, जो अनसेचुरेटेड है वो आपके लिए हेल्दी फैट है। और दूसरा फंडा आपको समझने की जरूरत है, जो बिना जमा हुआ ऑयल है या घी है जो जमता नहीं है नॉर्मल कंडीशन में। अब नॉर्मल कंडीशन को आप 45 डिग्री 48 डिग्री मत मानना, नॉर्मल कंडीशन का मतलब है 30 डिग्रीज के टेम्परेचर जो आसपास रहता है वो, उस पर जो जमा हुआ नहीं रहता वो हमारे लिए क्या है, वो पूफाज होंगे सारे के सारे, राइट। आप इस चार्ट में से देख सकते हैं सबसे गंदे हमारे लिए होते हैं, हमारी हेल्थ के लिए सबसे गंदे वो होते हैं ट्रांस फैट। फिर जो होते हैं सैचुरेटेड फैट भी ख़राब होते हैं, उनको लिमिटेड अमाउंट में लेना चाहिए, हमें बहुत एक्सेस में लिया तो ये हमारे को हेल्थ डिसीजेस, डिजीजेस कॉज कर सकते हैं। अनसेचुरेटेड फैटी एसिड अच्छे होते हैं, अच्छे होने का मतलब ये नहीं है कि आप उनको एक्सेस में लेना शुरू कर दो। Excess of everything is bad, ये आपका रूल है, इसको आप अच्छे से समझ लो। Excess of everything is bad. कुछ अमाउंट में तो सैचुरेटेड फैटी एसिड भी बहुत अच्छे होते हैं। घी और बटर खाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि फैट्स जो होते हैं, small amount of fat, saturated fat is also required in our body. Unsaturated fat अगर ज़्यादा खाते हैं, तल तल के खा रहे हैं, तो आपको अनसेचुरेटेड फैट यूज़ करना चाहिए। ट्रांस फैट आपको टोटली अवॉइड करना चाहिए, टोटली मीन्स टोटली, ये हमारे लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। अब उसके अंदर है क्या क्या ये देख लेते हैं हम।
ट्रांस फैट के अंदर देखो, हाइड्रोजिनेटेड वेजिटेबल्स ऑयल, वो वनस्पति घी होता है ना, जो आपको वनस्पति घी डालडा वाला, वो गंदा होता है। फास्ट फूड सब खाते हो, वो नहीं खाना चाहिए। Cakes, pastries, chocolate, oh my god, dry fruit सभी खा रहे हैं, इसका मतलब ऐसा कोई है नहीं जो कि ये खा नहीं रहा आज की डेट में। मतलब कम खाओ यार, बस यही कह सकते हैं, मत खाओ। चॉकलेट खाना छोड़ दो, केक खाना छोड़ दो, पेस्ट्री खाना छोड़ दो, तो कम खाओ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए खतरनाक होते हैं। तो मतलब लॉन्ग टर्म में ये आपकी हेल्थ को बहुत ज़्यादा इफेक्ट कर सकते हैं। तो इस चार्ट से आप इसको शांति से बैठ के ये वाली पीडीएफ डाउनलोड करके शांति से बैठ के देख लेना। ये सबसे अच्छे अनसेचुरेटेड, सैचुरेटेड भी खाने चाहिए, टोटल क्रॉस लगाने की ज़रूरत नहीं है। घी खाना चाहिए, कोकोनट खाना चाहिए, लेकिन तमीज़ से, नॉर्मल क्वांटिटी में। सवाल नंबर तीन आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, by which symbol atomic number is represented. Again NCERT का सवाल, पिछला सवाल भी एनसीईआरटी से ही था, सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड। कौन सा सिंबल से हम जो है एटॉमिक नंबर को रिप्रेजेंट करते हैं? State PCS बहुत पूछता है इस तरीके के सवाल, उनका बड़ा फेवरेट होता है। वो जनरल अवेयरनेस से कुछ ऐसा उठा लेते हैं, आपने देखा, आप हमेशा पढ़ते आ रहे हैं, क्या आपने उतने अटेंटिव होके उस चीज़ को देखा, वो उस चीज़ों से वो सवालों को उठाते हैं। तो बड़ा इंटरेस्टिंग अच्छा सवाल है, एनसीईआरटी का सवाल है। किस नंबर से हम एटॉमिक नंबर को बताते हैं? ए से, जेड से, एक्स से, वाई से, किससे बताते हैं बताइए? हमने एनसीईआरटी वाले चैप्टर करते समय पढ़ा है, ठीक है। तो हम ये, ये देखिए ऐसे हम रिप्रेजेंट करते हैं। एक्स जो है यहाँ पे क्या लगाया है हमने, एलिमेंट का सिंबल। कोई भी एलिमेंट हो सकता है, वो कॉपर भी हो सकता है, वो ऑक्सीजन भी हो सकता है। ए जो है वो होगा उसका एटॉमिक नम-, मास नंबर, जेड होगा उसका एटॉमिक नंबर। तो जेड इसका राइट आंसर है, एटॉमिक नंबर जो होगा यहाँ पे जेड होगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कार्बन के केस में मुझे लिखना है, तो कार्बन के केस में ऐसे मैं लिखूंगी कार्बन, नीचे मैं लिखूंगी सिक्स, ऊपर मैं लिख दूंगी ट्वेल्व। ट्वेल्व क्या है उसका मास नंबर। मास नंबर क्या होता था? Total number of proton plus neutrons. ये क्या होता था? ये होता था हमारा प्रोटॉन्स का नंबर सिक्स, जो उसके न्यूक्लियस में रहेंगे। वो क्या होता था? न्यूक्लियस में टोटल क्या क्या रहेगा, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन का नंबर। ये मैंने आपको बताया था, आइसोटोप्स के बारे में बताया था, आइसोबार्स के बारे में भी बताया था। आइसोटोप्स क्या होते थे? आइसोटोप्स होते थे जिनका एटॉमिक नंबर सेम रहेगा बट एटॉमिक मास नंबर जो है वो डिफरेंट हो जाएगा। आइसोबार्स क्या होते थे? जिनका एटॉमिक नंबर डिफरेंट रहेगा लेकिन मास नंबर सेम रहेगा। एटॉमिक नंबर जो होता है वही डिफाइन करता है किसी भी एलिमेंट को कि वो कौन सा एलिमेंट है। कार्बन है तो उसका एटॉमिक नंबर हमेशा सिक्स ही रहेगा सभी आइसोटोप्स में। चेंज क्या होता रहेगा? चेंज होता रहेगा मास नंबर। तो प्रोटॉन्स कितने वो डिफाइन करता है कि वो कौन सा मटेरियल है, क्या एलिमेंट है। ठीक है, ये सब हमने केमिस्ट्री के चैप्टर्स में पढ़ा है। अच्छा सवाल, बहुत अच्छा, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। सवाल नंबर चार जो है आपकी स्क्रीन पर है, आपको पूछा गया है name the fourth state of matter. General knowledge का सवाल है। एनसीईआरटी में हमने छोटा सा टच किया था, मैंने आपको बताया था इस फोर्थ स्टेट के बारे में हल्का सा, more of like advance science के क्वेश्चंस में से ये आता है।
Name the fourth state of matter. तो चौथी स्टेट क्या है? गैस है, सॉलिड है, एटम है, प्लाज्मा है। तो ठीक है, आसान है, आपने बहुत सारी जगहों पे पढ़ लिया होगा, अब तक न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। Plasma is the fourth state. अब प्लाज्मा होता क्या है अब ये जानेंगे हम, ठीक है। अच्छा अच्छा ये बताओ, क्या फिफ्थ स्टेट भी होती है क्या कोई, या कोई सिक्स्थ स्टेट भी है क्या? बताओ जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ ज़रा, क्या कोई फिफ्थ स्टेट भी है मैटर की? तो यस, फिफ्थ स्टेट भी है मैटर की, जिसको हमने, जो मैन मेड है, जो नेचुरली नहीं मिल रही हमको, हमने उसने, हमने उसे कहा बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो ये जो थी फिफ्थ स्टेट थी, मतलब for your, uh, general knowledge purpose मैंने इंक्लूड किया है। तो हम बात करते हैं प्लाज्मा क्या होता है। जो प्लाज्मा है वो फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है, beyond the conventional solid liquid gas. Solid liquid gas तो आपको मिल रहे हैं जो आप उसको डे टू डे लाइफ में आप देख रहे हो। एक फोर्थ स्टेट होती है प्लाज्मा स्टेट, जो हमको जनरली वैसे देखने को नहीं मिलती, अगर हम स्पेस में जाएंगे तब हमें देखने को मिलती है। वो होती क्या है? It is an ionized gas. Gas है वो एक तरीके की जो आयोनाइज्ड हो गई है, consisting of approximately equal number of positive and negative charge particles. उसमें चार्ज पार्टिकल्स फॉर्मेशन हो जाएगी, आयंस बन जाएंगे, पॉजिटिव भी और नेगेटिव भी इक्वल नंबर में, उसे हम कहते हैं प्लाज्मा स्टेट। तो जो एंटायर यूनिवर्स है ना, जैसे ही आप अर्थ से निकलोगे बाहर, स्पेस में जाने का अगर आप लोग को मौका मिलेगा, मिल जाएगा, मतलब हमारे लाइफ टाइम में हम लोग को स्पेस पे जाने का मौका मिलेगा, मतलब we will be able to go to space. जैसे कि अभी हम फ्लाइट लेके जाते हैं कि भाई हम जा रहे हैं लक्षद्वीप जा रहे हैं, अब हम, अ, जापान जा रहे हैं, कहीं पे भी जा रहे हैं, उसी तरीके से हम लोग को मौका मिलने वाला है कि हम स्पेस स्पेसशिप में बैठ के जाएंगे और जा रहे हैं, भाई चांद पे जा रहे हैं आप, ज़्यादा आपके पास एक्स्ट्रा पैसे तो हम सैटर्न पे भी चले जाएंगे, है ना, किसी किसी और बाहर निकल के जा रहे हैं किसी और गैलेक्सी की सैर करने, तो ऐसा आप कर पाओगे, इट इज़ पॉसिबल नाउ। तो जो ऐसा जब आप करोगे, जब आप बाहर निकल के देखोगे, जैसे अभी तो कुछ सालों पहले जब हम बहुत छोटे छोटे थे तो हम देखा करते थे एरोप्लेन में बैठ के अच्छा बादल ऐसे ऐसे दिखाई दे रहे हैं, it was very interesting at that time, you know twenty years ago. अब आगे आने वाले दस पंद्रह सालों में फिर जब आप स्पेसशिप में बैठ के जाओगे तब आप देखा करोगे अच्छा बाहर क्या घूम रहा है, प्लाज्मा, क्या दिखाई दे रहा है हमको, प्लाज्मा दिखाई दे रहा है, तो उस टाइम पे आप देख पाओगे प्लाज्मा। एनीवेज, अगर आप यहाँ पे देखते हो तो सॉलिड लिक्विड गैस कैसे कैसे दिखाई दे रहे हैं, पास पास हैं पार्टिकल्स, थोड़े दूर दूर चले गए और दूर दूर चले गए गैस। प्लाज्मा में क्या है, आयनाइजेशन हो गई, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के इक्वल नंबर आ गए, इसको हम आयनाइज्ड गैस कहते हैं। कहाँ मिलती है, हमारे को मिलती है स्पेस में। तो प्लाज्मा के बारे में कुछ चीज़ें यहाँ पे नॉर्मल लिखी हुई हैं। प्लाज्मा क्या है, एक सुपर हीटेड मैटर है ये, so hot that the electrons are ripped away from the atoms forming an ionized gas. Plasma super heated matter है, इतना गर्म हो गया, इतना गर्म हो गया कि गैस बनती है गर्म होके, उससे भी ज्यादा गर्म कर दिया तो क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन्स जो थे वो अलग-अलग हो गए और आयंस आयनाइज्ड हो गई गैस, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज के आयंस की फॉर्मेशन हो गई। अगर हम यूनिवर्स की बात करते हैं, अभी तक क्योंकि हमको सिर्फ सॉलिड, लिक्विड और गैस दिखाई देता है, अर्थ पे रहते हैं हम, तो हमें लगता है सिर्फ तीन ही तरीके की स्टेट हो सकती थी कुछ सालों पहले तक, क्योंकि हम अर्थ पे देख पा रहे थे। हमने अभी तो स्पेस में जाके एक्सप्लोर ही करना शुरू नहीं किया था। अब हमने एक्सप्लोर करना शुरू किया तो हमें समझ में आया है कि निन्यानवे प्रतिशत जो हमारा ब्रह्मांड है, जो हमारा यूनिवर्स है, वो प्लाज्मा से ही बना हुआ है। तो प्लाज्मा सबसे ज़्यादा अबंडेंट स्टेट है। नाइट स्काई में आप देखेंगे तो प्लाज्मा ही आपको चमकता हुआ दिखाई देता है, स्टार्स के, नेबुलाज, ऑराज, अलग-अलग तरीके की चमकती हुई चीज़ें दिखाई देती हैं, वो सब प्लाज्मा होता है। तो branch of lightning that cracks the sky in is plasma and neon sign along, uh, city streets. जो आपको चमकती हुई बिजली कड़कती हुई दिखाई देती है तो वो वहाँ पे प्लाज्मा के अंदर कड़कती हुई दिखाई देती है। तो this is very very interesting, you can read that और समझ भी लीजिए, नॉट ओनली रीड, अपने दिमाग को समझाइए कि चौथी स्टेट ऑफ मैटर भी है। पांचवी हमने क्रिएट की है लैब में, बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट बोला है उसको। क्या होती है ये, जिसको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है पढ़ लेना भाई। ओके, तो हम सवाल नंबर पाँच जो है वो हमारी स्क्रीन पर हमको दिखाई दे रहा है, जिस जो कि ये सवाल पूछा गया है बिहार PCS में दो हज़ार पंद्रह में। क्या सवाल है? सवाल में पूछा गया कि which of the following can cause cancer as well as cure it. ठीक भी कर सकता है और कैंसर कर भी सकता है और ठीक भी कर सकता है, depending upon its intensity and use. उसी के तरीके से है ये, आ, किसकी तरीके से बताएँ, सुई की तरीके से बताओ। सुई, सुई जो है, सुई से आप किसी को पिन मार मार के उसको आप इंजरिंग भी कर सकते हो, और सुई से क्या होता है जब आप किसी को कट लग जाता है उसी सुई से हम, अ, वुंड्स को स्टिच भी कर सकते हैं। इस तरीके की चीज़ पूछ रहा है वो क्या होती है। टोबैको, टोबैको से कैंसर होता है क्या? टोबैको से कैंसर ठीक भी हो सकता है? माय गॉड, बहुत ही फनी दे दिया इन्होंने तो ये। टोबैको तो बिल्कुल ही नहीं होगा, सोचना भी मत, मतलब कोई सोच भी रहा है। अल्कोहल, अल्कोहल से कैंसर होता है, अल्कोहल से ठीक भी हो सकता है, पता नहीं भाई। अब ठीक है, ये दोनों तो रूल आउट कर दो, ऐसा कभी नहीं होता। आयनाइज रेडिएशन है और यूवी रेज है, अब इन दोनों में से कंसिडर करो। आयनाइज रेडिएशन से कैंसर हो सकता है, पहले ये सोचो आप, हो सकता है या नहीं हो सकता, ठीक हो सकता है, ये देखो। यूवी रेज से कैंसर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, हमें पता है क्या यूवी रेज ठीक भी कर सकती है। अब ये आपको सोचना है। तो थोड़ा सा ये एडवांस science का क्वेश्चन ये आपको कहता है समझने के लिए कि आप एडवांस science टेक्नोलॉजी में क्या हो रहा है। ये आपको कहता है कि जो नोबेल प्राइज मिलता है मेडिसिन में या जो नई नई रिसर्च डेवलपमेंट होती है, हमारे इंडिया में ही कोई नया प्राइज मिलता है, तो उसके बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है as a aware human being. Newspaper का science एंड टेक्नोलॉजी कॉलम पढ़ना ज़रूरी है ताकि आप जानने की कोशिश करो कि नए नए तरीके के इलाज किस तरीके से ईजाद हो रहे हैं। जैसे लास्ट वाले सेट में हमने पढ़ा था माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी के बारे में, तो मैंने आपको बताया था माइटोकॉन्ड्रियल रिप्लेसमेंट थेरेपी कैसे काम करती है। इसी तरीके से कैंसर की थेरेपीज की बात हो रही है, राइट। तो टोबैको और अल्कोहल बिल्कुल आउट ऑफ द क्वेश्चन है। तो ये इसका जवाब जो है वो यूवी रेज है। कैसे ऐसा हो रहा है? तो ये यूवी रेज होती है, ये कैंसर कॉज करती है, ये तो हम जानते हैं, सनबर्न हो जाता है, ठीक है, हार्मफुल यूवी रेज को ओजोन लेयर जो है वो प्रोटेक्ट करती है। ये सारी ब्ला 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 स्टोरी हम जानते हैं। अगर यूवी रेज से ज़्यादा एक्सपोज हो जाते हैं तो हमारी स्किन में क्या होता है, एजिंग बढ़ जाती है। पहले तो टैन हो जाएगी स्किन, ख़राब हो जाएगी, रैशेज हो जाएंगे, फिर एजिंग बढ़ जाएगी, केराटोसिस हो सकता है। अब बात हो रही है कि जो यूवी रेज, जो यूवीबी है, excessive UVB inhibits the growth process of almost all green plant. जो यूवीबी जो रेज होती हैं वो ग्रीन प्लांट्स की ग्रोथ को रोक देती है। यही जो यूवीबी रेज होती है इसी को हम कैंसर के ट्रीटमेंट में यूज करते हैं। लिमिटेड एक्सपोजर करते हैं हम स्किन के ऊपर, उस एरिया के ऊपर जहाँ पे कैंसर की सेल्स हैं, उनको मारने के लिए। तो इसका जो टेक्निक का यूज जो है, हम उसी टेक्निक का, उसी औजार का यूज कर रहे हैं जो जिस जो हमको हानि पहुंचा रहा था। ठीक है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अदरवाइज ऑल्सो फिलोसॉफिकल भी जाएंगे तो भी आप देखेंगे वही चीज़ होगी जो आपको ठीक भी कर सकती है, वही चीज़ है जो आपको बीमार भी कर सकती है। चीनी, चीनी आपको एकदम से एनर्जी देती है। अगर आपको बिल्कुल एनर्जी नहीं मिल रही है तो आप चीनी खा लीजिए एक चम्मच, एकदम से एनर्जी मिलेगी। उसी चीनी को एक्सेस में खा लीजिए, आपको शुगर हो जाएगा, मोटे हो जाओगे, अलग अलग तरीके की बीमारियां हो जाएंगी, राइट। सिंपल सी कौन है, चीनी है बस, ऐसे होता है। ओके, अगला सवाल जो आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है वो आपसे पूछा जा रहा है, which device is used to measure very low temperature of objects. बहुत ही ज़्यादा लो टेम्परेचर अगर है ऑब्जेक्ट का तो उसमें हम कौन से डिवाइस से उसको नापेंगे, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो क्या वो क्रायोमीटर होगा, क्या वो पायरोमीटर होगा, क्या वो हाइग्रोमीटर होगा, या वो टैकोमीटर होगा? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, general science का इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सारे मीटर्स के बारे में हमने नहीं पढ़ा एनसीईआरटी में, तो ये एनसीईआरटी का सवाल नहीं है। ओके, तो ये उसके बाहर का सवाल है। अब ये कहाँ से सवाल है, ये ये आपकी जनरल अवेयरनेस के सवाल हैं जो आपको कैसे पता चलेंगे डे टू डे। आप न्यूज़पेपर न्यूज़ जब आप पढ़ते रहते हैं as a curious human being तो आपको पता चलेंगे। और अगर आपने एनसीईआरटी के बेसिक्स पता है तो क्रायो अगर आपको पता है, क्रायो का मतलब क्या है, पायरो का क्या मतलब है, हाइग्रो का क्या मतलब है, टैको का क्या मतलब है। Hygro means something related to water, humidity, pyro temperature से related something, cryo, cryo means freezing, freezing. इसने क्या पूछा, वेरी लो, तो वेरी लो का मतलब है फ्रीज हुआ हुआ, तो क्रायो जिसको ये आता भी नहीं है वो भी इसको इसके ऑप्शंस को पढ़ के इसको बता सकता है। तो इसका जवाब है क्रायोमीटर। ओके, क्रायो का मतलब फ्रीजिंग पॉइंट पे जो है उसकी को नापने के लिए। तो क्रायोमीटर क्या होता है, क्रायोमीटर एक थर्मामीटर है जो कि लो टेम्परेचर ऑब्जेक्ट को नापता है उनका टेम्परेचर। पायरोमीटर क्या है, जो कि टेम्परेचर रिमोटली जो दूर वाली बॉडीज है उसके टेम्परेचर को नापता है बाय मेजरिंग द रेडिएशन, जो उससे रेडिएशंस आ रही हैं। ये हमने पहले भी पढ़ा था, सेट नंबर 15, 16, 16 कोई सेट था, उसमें भी हमने इसके बारे में पढ़ा था, पायरोमीटर के बारे में, एक ऑप्शन में था पायरोमीटर। तो जो डिस्टेंट बॉडीज है जिनकी रेडिएशन आ रही है उन रेडिएशन को नाप के उसका टेम्परेचर पता लगाया जाता है पायरोमीटर से। हाइग्रोमीटर क्या है? हाइग्रोमीटर ह्यूमिडिटी नापता है। टैकोमीटर क्या है? टैकोमीटर नापता है रोटेशन स्पीड। कोई गोल गोल घूम रही है, रोटेशन डिस्क कोई घूम रही है, उसकी रोटेशन स्पीड को नापता है टैकोमीटर। तो इंटरेस्टिंग, ये आपको पता होना चाहिए, रट लो इसको, रट जाएगा, इजी है, बहुत ही इजी है। अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर जो बीपीएससी ने 2015 में पूछा था। उसने पूछा था, इंटरेस्टिंग सवाल एनसीईआरटी का है, थोड़ा डीप क्वेश्चन है। Which component of the plant receive stimulus for flowering? जब फूल उगते हैं पौधों के ऊपर तो कौन सा पौधे का पार्ट जो है उसको स्टिमुलस मिलता है तब फूल उगते हैं? क्या उसके तने को मिलता है, ब्रांचेस को मिलता है, या उसकी लीव्स को मिलता है, या उसके रूट्स को मिलता है? अब रूट्स को तो नहीं मिलेगा नीचे, कुछ ना कुछ तो स्टेम, ब्रांचेस या लीव्स में से होगा, ठीक है। तो इसमें से कौन सा होगा ये बताना है आपको, बताइए जवाब। अब जिन्होंने तो ये पुराना पेपर देखा होगा या दिया होगा तो उनको तो पता रहेगा। तो इसका जवाब है लीव्स। ओके, लीव्स जो होते हैं उसको स्टिमुलस मिलता है जब प्लांट्स के ऊपर फ्लावर्स निकलते हैं। तो लीव्स जो होते हैं कंपोनेंट ऑफ प्लांट हैं जो कि रिसीव करते हैं stimulus for flowering. Leaves stimulus लेते हैं तब जाके फ्लावरिंग उस पर होती है। फिर लीव्स क्या होते हैं तो आपको पता है, लीव्स जो होते हैं फोटोसिंथेसिस के काम आते हैं। फोटोसिंथेसिस कैसे करते हैं? लीव्स क्योंकि ग्रीन कलर की होती हैं जनरली, उसके अंदर क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल एनर्जी को ट्रैप करता है सनलाइट, नीचे से जो रूट्स होते हैं वो वाटर और मिनरल्स लेके आते हैं। फिर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है जिससे पौधे जो खाना बनाते हैं ग्लूकोज और उसको अलग-अलग पार्ट्स पे सेव कर देते हैं। दिस इज इट, ये हमने बहुत डिटेल में एनसीईआरटी में पढ़ा है, राइट। अगला सवाल है सवाल नंबर आठ आपके स्क्रीन पे, उसमें आपसे पूछा जा रहा है how many tiny bones are there in human ears. हमारे कान में कितनी छोटी-छोटी हड्डियां होती है ये पूछा जा रहा है। ह्यूमन ईयर के अंदर कितनी छोटी-छोटी हड्डियां होती हैं। कान का स्ट्रक्चर पढ़ा था हमने, उसके अंदर स्ट्रक्चर के अंदर हमने एनसीईआरटी का सवाल है सीधा सीधा, उसमें मैंने आपको तीन हड्डियों के बारे में, ओके इसका जवाब तीन है, उसमें मैंने आपको तीन हड्डियों के बारे में बताया था, उनके नाम रटने के लिए मैंने आपको बोला था। तो this is very very interesting सवाल and this is you know favourite question, बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है, घुमा फिरा के State PCS अलग अलग पूछते रहते हैं। तो कान जो होता है उसके अंदर ऑडिटरी ऑसिकल होती है, कान का स्ट्रक्चर हमने पढ़ा था, तो उसके अंदर तीन हड्डियां होती हैं। ये देखो, ये कान का अंदर का स्ट्रक्चर है, ये इनर ईयर है, ये मिडल ईयर है। तो मिडल ईयर जो का, ये मिडल ईयर है, तो मिडल ईयर के अंदर तीन हड्डियां होती हैं, इनकस, मेलियस एंड स्टेपीज, तीन हड्डियां होती है। और यही जो तीन हड्डियां हैं ना, यही हमारे पूरे शरीर की सबसे छोटी हड्डियों में आती है, इनकस, मेलियस, स्टेपीज। तो इनके नाम रट लो, इनकस, मेलियस, स्टेपीज कहाँ पे है? मिडल ईयर में है। मैंने आपको सेट नंबर वन में भी बताया था, ये सारी बॉडी की अलग-अलग हड्डियों के बारे में आपको बताया था।
तो हमारे कान के अंदर तीन तरीके की वह है, है मेलियस, इनकस, स्टेपीज। तो incus, malleus, stapes attach to the membrane. ये सर आप पढ़ सकते हैं यहाँ से कान के स्ट्रक्चर के बारे में। तो कान के स्ट्रक्चर के बारे में आपको दो बातें जानना जरूरी है। एक तो कान तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन है जो सुनने के काम आती है, जब टिम्पैनिक मेम्ब्रेन में मूवमेंट होती है तो वो ब्रेन को सिग्नल भेजती है। कान के अंदर तीन हड्डियां होती हैं, इनकस, मेलियस, स्टेपीज। ये सारी बातें आपको जानना जरूरी है, इसको हमने पहले भी पढ़ा था और अब आप यहाँ से पढ़ लीजिए, राइट। फिर आता है सवाल नंबर नौ आपकी स्क्रीन पर, जो केपीएससी केरला PCS ने पूछा है 2019 में, लेटेस्ट क्वेश्चन है। ह्यूमन बॉडी जो है एग्जाम्पल है किस चीज का? ओपन सिस्टम का, क्लोज सिस्टम का, आइसोलेटेड सिस्टम का या एडियाबैटिक सिस्टम का? ये आपसे पूछा गया। एडियाबैटिक सिस्टम क्या होता है? ओपन सिस्टम क्या होता है? ओपन सिस्टम वो सिस्टम होता है जो कि अपने आप में ही एक सिस्टम नहीं है, बाहर से भी वो एक्सचेंज कर रहा है, मैटर और एनर्जी एक्सचेंज कर रहा है। क्लोज सिस्टम वो होता है जो कि बाहर से कोई मैटर और एनर्जी का एक्सचेंज नहीं करता, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से कट होता है। आइसोलेटेड सिस्टम होता है, क्लोज सिस्टम की तरह ही होता है ये, आइसोलेटेड एक अकेला सिस्टम, उसको आइसोलेटेड सिस्टम कहते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारी बॉडी हम अच्छे से समझते हैं। ओपन सिस्टम है सिस्टम विद और सिस्टम विद नो इनपुट होता है क्लोज सिस्टम, वो सिस्टम जो कि one with inputs open system होता है। हमारा सिस्टम ओपन सिस्टम है, हम खाना खाते हैं, हम सूरज की एनर्जी को देखते हैं, हम बात करते हैं, सब कुछ एक्सक्रीशन करते हैं, अलग-अलग तरीके का काम करते हैं। तो ये सारा का सारा एनर्जी और मैटर का एक्सचेंज हम करते रहते हैं। तो हम क्या है, human beings are the open system, both matter and energy. दो चीजें एक्सचेंज होंगी, मैटर एक्सचेंज होगा और एनर्जी एक्सचेंज होगी। तो हम दोनों ही कर रहे हैं, मैटर भी एक्सचेंज कर रहे हैं, एनर्जी भी एक्सचेंज कर रहे हैं। खाना खा रहे हैं उसको एनर्जी के लिए खा रहे हैं, तो हम जो है ओपन सिस्टम है। अच्छा क्वेश्चन, दो थोड़ा दिमाग लगाने वाला। अगला सवाल which is the last question of this set, इसमें आपसे पूछा जा रहा है what is the SI unit of electromagnetic induction. तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो है उसका एसआई यूनिट पूछा जा रहा है। टेस्ला है, ओम है, क्यूरी है, वेबर है, क्या है? तो NCERT का सवाल है, बताएं। SI unit of electromagnetic induction पूछा जा रहा है। पहले तो आप देख लो ओम क्या है। ओम तो हमें पता है, हमने पहले भी पढ़ा है, रेजिस्टेंस का यूनिट है। क्यूरी क्या है, वेबर क्या है, टेस्ला क्या है। तो इसका सही जवाब है टेस्ला। तो टेस्ला जो है SI unit of magnetic induction है टेस्ला। वन टेस्ला जो होता है is equal to one weber per metre square. Weber क्या होता है? मैग्नेटिक फ्लक्स का यूनिट है। वन वेबर पर मीटर स्क्वायर जब जाता है तब हमने उसको टेस्ला बोलते हैं। क्यूरी क्या है? क्यूरी जो है measurement of intensity of radioactivity. जब हम रेडियो एक्टिविटी को मेजर करते हैं, कोई सब्सटेंस कितना रेडियो एक्टिव है तो हम उसे क्यूरी से मेजर करते हैं। क्यूरी जो है मैडम क्यूरी के नाम पर दिया गया है। मैडम क्यूरी ने बहुत सारे रिसर्च किए थे रेडियो एक्टिविटी को लेकर।
और अनफॉर्चुनेट बात ये थी मैडम क्यूरी के बारे में कि शी डाइड ऑफ कैंसर, क्योंकि वो इतना ज़्यादा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन पे रिसर्च कर रही थी कि she doesn't know at that time कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का एक साइड इफेक्ट कैंसर भी है। तो later on she and, uh, she died of, uh, this cancer. उनको कैंसर हुआ था इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन की वजह से, लेकिन उन्होंने रेडियो एक्टिविटी के फील्ड में बहुत ज़्यादा महारत हासिल की थी, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए थे। ओम जो है वो रेजिस्टेंस को मेजर करने का यूनिट है। सो दिस इज इट। तो ये इस सेट के 10 सवाल थे, बड़े इंटरेस्टिंग, थोड़े से डिफरेंट सवाल थे इस बार। कुछ इस तरीके के सवाल थे इस सेट में जो कि आपकी, अ, जनरल अवेयरनेस को चेक करते हैं, जैसे कि एक्स वाला सिंबल वाला क्वेश्चन, कुछ कुछ क्वेश्चन, अ, बड़े इंटरेस्टिंग थे। तो आई होप आपको बड़ा, अ, समझ में आए होंगे सारे क्वेश्चंस और उनके एक्सप्लेनेशन पार्ट भी, और आपको ढेर सारी लर्निंग हुई होगी। देखिए मेरी जो क्वेश्चन आंसर सीरीज है उसका पर्पस कतई भी ये नहीं है कि आप अपने उसका क्वेश्चन सॉल्व करें और उसका कौन सा ऑप्शन है वो टिक करें। उसका पर्पस है कि जो क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ पे जो मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, सिर्फ वो, वो क्वेश्चन नहीं, उससे रिलेटेड सारे जितने भी ऑप्शंस हैं उन सब के बारे में भी आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, ताकि उससे जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आए फ्यूचर में आप उसको करेक्टली कर पाएँ। So thank you so much, पढ़ते रहिए and best of luck for your preparation.